JAI HIND हमारे सभी व्यूअर्स को। आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अगर अग्निवीर बनना चाहते हो, आप अगर army navy airforce join करना चाहते हो तो आप कैसे अग्निवीर स्कीम के तहत इसको ज्वाइन कर सकते हो तीनों फोर्सेस को। क्या इसमें आपका पूरा प्रोसीजर रहने वाला है अप्लाई करने का, किस तरीके से आपका सैलरी पैकेज होगा, किस तरीके से आपको पोस्टिंग मिलेगा, वो सब हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। तो मेक श्योर करें आप वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और हमारी बाकी वीडियोस को भी आप लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, सो that आप अग्निवीर भर्ती से रिलेटेड सभी अपडेट से जुड़े रहें। और जो सब बच्चे अग्निवीर की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए अग्निवीर फिजिकल अकेडमी हमने स्टार्ट कर दी है, जिसमें 90 डेज़ का आपका ट्रेनिंग मॉड्यूल होने वाला है। अकोमोडेशन एंड फूड्स में आपको हम प्रोवाइड करने वाले हैं। आपको ट्रेनिंग देंगे एक्स पैरा एस एफ ऑपरेटिव और वीकली बेसिस पर होंगे आपके गेस्ट लेक्चर्स। तो जो सब बच्चे हमसे जुड़ना चाहते हैं हमें इस नंबर पर कॉल या फिर व्हाट्सएप वो कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। मेजरली जो अग्निवीर स्कीम है वो रिसेंटली 2022 में रोल आउट करी गई है इंडियन डिफेंस मिनिस्ट्री द्वारा। अब इसमें एक डिफरेंस है, जो अग्निवीर स्कीम रोल आउट हुई है इसके आने से, इससे पहले आर्मी navy airforce में जो एनसीओ रैंक्स होते थे, नॉन कमीशन ऑफिसर्स रैंक्स होते थे, उसमें लड़कियां भर्ती नहीं होती थी। बट अग्निवीर के आने से अब अग-, लड़कियां भी इस स्कीम में तीनों फोर्सेस में अप्लाई कर सकती हैं, जिनको कि अग्निवीरांगना कहा गया है, पहली चीज़। दूसरा, आप पहले क्या होता था, जब भी आप भर्ती हो जाते थे तो उसके बाद आप अपना करियर टिल 30 साल तक आप अपने करियर को पूरा खींच सकते थे। ये आपके ऊपर होता था कि आप अगर उससे पहले रिटायर होना चाहते हैं तो आप वो भी हो सकते थे। बट अब अग्निवीर स्कीम के आने से ये डिफरेंस आया है कि आप अब ये चीज़ ऑप्ट नहीं कर सकते कि आप सीधे अपनी सर्विस 30 साल तक खींचोगे भर्ती होने के बाद, नहीं। आपको पहले 4 साल ट्रेन करा जाएगा, ट्रेनिंग के बाद चेक करा जाएगा, आपको परखा जाएगा कि आप खरे उतरे हैं या नहीं अपनी ट्रेनिंग में, अपने 4 साल के करियर में। अगर आप फिट पाए जाते हैं तभी आप अपना आगे फर्दर करियर अपना आर्मी navy airforce में पूरा कर सकते हैं। ठीक है, तो यही दो मेजर चेंजेस अग्निपथ स्कीम के अंडर आए हैं। रेस्ट आर्मी navy airforce में सभी चीज़ें वैसी ही हैं जैसी होनी चाहिए थी। अच्छा, एक डिफरेंस और है कि सैलरीज जो है आपकी 4 साल तक वो आपको अलग तरीके से मिलेंगी, अलग एज इन आपका पैकेज अलग बना होगा, क्योंकि एज अग्निवीर ही नई, अ, एक स्कीम आई है तो उसके तहत जो सैलरी पैकेजेस हैं, जो अलाउंसेज हैं, जो छुट्टियों का प्रोसेस होता है, वो सब चीज़ें अलग हैं, वो रिसेंटली गठन हुआ है। ठीक, तो ये सब मेजर चेंजेस थे अग्निवीर के नए लॉन्च से। ठीक है, अब हम बात करते हैं अग्निवीर आर्मी में आपको अगर जाना है तो आप कैसे जा सकते हो। सबसे पहले इसका जो नोटिफिकेशन आता है वो आता है join Indian army dot N I C dot in. Not just notification, notification के साथ साथ आप अप्लाई भी इसी वेबसाइट से करोगे और लास्ट में आपको रिजल्ट भी इसी वेबसाइट में आने वाला है।
बात करें सैलरी की तो फर्स्ट ईयर में मिलेगा आपको तीस हज़ार, सेकंड में तैंतीस, थर्ड में छत्तीस और चौथे में चालीस हज़ार रुपये। मैं आपको बता दूं कि ये जो सैलरी आपकी आएगी ये आपका प्रोविडेंट फंड कटने के बाद आपकी ये इन हैंड सैलरीज है। तो आपको ऐसे नहीं सोचना कि ये तीस सैल तीस हज़ार ही सैलरी है, इसके अलावा भी आपको कई सारे अलाउंसेज मिलेंगे आपके पूरे टेन्योर के दौरान। बात करें एज लिमिट की तो साढ़े सत्रह से अब इक्कीस साल है। रिसेंटली ये तेईस यहाँ पे इसीलिए लिखा हुआ है क्योंकि जब ये लॉन्च हुआ था 2022 में तो उस टाइम पे ये तेईस ही था, बट अब इसको घटा के इक्कीस कर दिया गया है। बात करें एजुकेशन क्वालिफिकेशन की तो अग्निवीर आर्मी में आप चार ट्रेड से भर्ती दे सकते हैं, जनरल ड्यूटी, टेक्निकल, ट्रेड्समैन और क्लेरिकल, ये चार। मैं आपको ऊपर से ओवरव्यू दे देता हूँ कि जीडी, टेक्निकल और क्लेरिकल में आपका बारहवीं पास होना ज़रूरी है। इसके अलावा जो ट्रेड्समैन है उसमें आप आठवीं और दसवीं पास होके भी अपनी भर्ती दे सकते हैं। इसके अलावा जीडी में देखा जाए तो आपके पैंतालीस नंबर होने ज़रूरी हैं। टेक्निकल में और क्लेरिकल में आपका पचास नंबर तक होना ज़रूरी है और साठ नंबर दो इंग्लिश में होने ज़रूरी हैं टेक्निकल और क्लेरिकल में। बाकी तैंतीस नंबर आपके होने अनिवार्य ज़रूरी है ट्रेड्समैन भर्ती के लिए। बात करें सिलेक्शन प्रोसेस की तो जब फर्स्ट टाइम भर्ती हुई थी उसमें पहले मेडिकल हुआ था और उसके बाद आपका रिटन टेस्ट हुआ था, बट अब चेंज सिनेरियोज चेंज हो चुके हैं। अब पहले आपका रिटर्न होता है जिसको कि ऑनलाइन टेस्ट के माध्यम से आप देते हो, फिर होता है आपका फिजिकल जिसमें आपकी दौड़ और बाकी सब चीज़ें होती हैं, और देन लास्ट में होता है आपका मेडिकल एंड फाइनली आपका आता है मेरिट। मेरिट में अगर आप पास हो जाते हैं तो आप फिर फर्दर आपको बुला लिया जाता है ट्रेनिंग सेंटर्स में। बात करें पोस्टिंग की तो आपकी पोस्टिंग कश्मीर से लेके नीचे पूरा कन्याकुमारी तक आ सकती है, ठीक है। इसमें कोई फिक्स नहीं है कि अग्निवीर इसी स्टेशंस पे सर्व करेंगे, नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। आप कहीं पर भी इंडियन आर्मी जहाँ जहाँ पर पोस्टेड है वहाँ पर आप जा सकते हो अपनी पोस्टिंग। अब बात करते हैं इंडियन नेवी की, भारतीय नौसेना की। तो भारतीय नौसेना के लिए आप फॉर्म भरेंगे join Indian navy dot government dot in, और यहाँ पर भी आर्मी की तरह आपको फॉर्म के नोटिफिकेशन से लेके फॉर्म आपका रिजल्ट भी यहीं तक आएगा, इसी से आएगा। सैलरी आपकी सेम होने वाली है अग्निवीर आर्मी के जो कैंडिडेट्स होंगे उनकी तरह, ठीक है। एज लिमिट भी मैंने आपको बता दी, साढ़े सत्रह से इक्कीस होगी, या तेईस लिखा हुआ है, रीज़न बीइंग ये फर्स्ट टाइम का था। इक्कीस साल कर दी गई है साढ़े सत्रह से। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपकी देखो, नेवी में दो तरीके से भर्ती होती है, S S R and M R. M R का मतलब है मैट्रिक रिक्रूट। मैट्रिक रिक्रूट मतलब जैसे हमें नाम से ही पता लग रहा है, मैट्रिक उसमें होना आपका ज़रूरी है, तो आपका दसवीं पास होना उसमें ज़रूरी है, राइट। और एस एस आर होता है सीनियर सेकेंडरी रिक्रूट, तो उसमें आपका बारहवीं पास होना ज़रूरी है, ठीक। और दोनों में ही साठ परसेंट मार्क्स आपके एटलीस्ट होने चाहिए।
राइट। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो अब एज पर रिसेंट टर्म्स आपको सबसे पहले रिटन एग्जाम देना पड़ेगा, दूसरा फिर आपको होगा आपका फिजिकल टेस्ट, तीसरा होगा आपका मेडिकल और चौथा लास्ट में आएगा आपका मेरिट लिस्ट। अगर आप पास हो जाते हैं तो आपको बुला लिया जाएगा आईएनएस चिल्का में ट्रेनिंग के लिए। पोस्टिंग की बात करें तो सेम आपको कुछ फिक्स नहीं है, आप किसी भी नेवल एस्टैब्लिशमेंट में पोस्टेड हो सकते हो। Last but not the least है आपका Indian airforce. Indian airforce का Website है ऑफिशियल agnipathvayu dot C DAC dot in. इस Website में जाएंगे आप, यहीं से आप फॉर्म भरेंगे और आपको रिजल्ट भी यहीं पर आएगा। सैलरी पैकेज आपका सेम आर्मी नेवी की तरह होने वाला है। एज लिमिट भी आपका सत्रह से इक्कीस साल होने वाला है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात करें तो बारहवीं पास होना आपका ज़रूरी है। साइंस और नॉन साइंस के बच्चे दोनों इसको भर सकते हैं और पचास परसेंट आपके मार्क्स होने ज़रूरी हैं। इसके अलावा अंग्रेज़ी में भी आपके पचास नंबर होने ज़रूरी हैं, ये मैं आपको बता दूं। सिलेक्शन प्रोसेस सेम आपका आर्मी नेवी की तरह होगा। पहले आपका रिटर्न होगा, देन होगा आपका physical, medical, then merit. Posting भी सेम, पोस्टिंग आपको कहीं पर भी जहां पर भी एयरफोर्स के एस्टैब्लिशमेंट है वहां पर आप जा सकते हो। बात करें आपको रिटायरमेंट बेनिफिट्स की, तो सेवानिधि पैकेज से आप के साथ आपको विदा करा जाएगा, जिसमें कि अप्रॉक्स टेन पॉइंट फोर लैक्स को लैक्स का आपको पैकेज मिलेगा और ये पैकेज वैसे आपकी सैलरी से ही सेव होगा, ठीक है। एक हमने वीडियो बनाया है कि आप कैसे इस टेन पॉइंट फोर लैक्स को पंद्रह लाख तक लेके रिटायर हो सकते हो। उस वीडियो को मैंने यहाँ पे लिंक कर दिया है, तो मेक श्योर करें आप वीडियो को, इस वीडियो को भी ज़रूर देखें, ठीक। इसके अलावा आपको इंश्योरेंस मिलेगा फोर्टी एट लैक्स का, ठीक ठीक। और, और भी कई सारे बेनिफिट्स हैं, जैसे कि आपको कंसिडरेशन दिया जाएगा पुलिस फोर्सेज में एंड पैरामिलिट्री फोर्सेज में, प्राइवेट सेक्टर में। उसके लिए भी हमने एक अलग से वीडियो बनाया है, आप जाके लिंक इन डिस्क्रिप्शन चेक कर सकते हैं। तो आज का वीडियो यहीं तक। आई होप आपको समझ आ गया होगा कि आपको अगर अग्निवीर बनना है तो आपको क्या सब करना है। तो आप हमें हमारे सोशल मीडिया हैंडल जैसे कि फेसबुक और Instagram पे भी फॉलो कर सकते हो, वहाँ भी हम आपको सेम नाम agniveer online से मिलेंगे। तो जाइए फॉलो कीजिए और ऐसे ही प्यार देते रहिए। JAI HIND.